तो भाई लोग, कैसे हो आप सभी? And welcome back to the another video so guys जैसा कि तुम लोगों को पता ही होगा कि आज के टाइम पे अपनी mech arena बहुत ज़्यादा चेंज हो चुकी है। और पहले के कंपैरिजन में अब अपनी गेम के अंदर varieties of mechs weapons pilots implants और भी बहुत सी चीज़ें इंट्रोड्यूस करा दी गई हैं। और mech arena ये काम इतनी जल्दी जल्दी करी कि कब कोई न्यू मैक्स और वेपन गेम में आकर पुराना भी होगा, किसी को घंटा पता ना लगता। और उसकी जगह एक और चीज़ न्यू नाम का ठप्पा लेके गेम में आ जाती है। और यही साइकिल हमेशा के लिए रिपीट होती रहती है और गेम के अंदर न्यू एसेट्स के नाम पे हमारा काटती रहती है। सिंपल। मानो जैसे mech arena new mechs और वेपन को गाजर मूली की तरह गेम में घुसेड़ती जा रही है और बस घुसेड़ती रहती है। देखो भाई, इस बात को मैं भी मानता हूँ कि mech arena पहले से बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुकी है, लेकिन इसके साथ ही साथ ये चीज़ें गेम को अनस्टेबल भी बना रही हैं और इंप्रूव होने की जगह उल्टा गेम का बैलेंस बिगड़ रहा है और लॉजिक की तो बात ही मत करो। प्लस ये लोग बेकार की चीज़ें गेम में ऐड करके प्लेयर्स की डिफिकल्टी फालतू में बढ़ाते जा रहे हैं। अगर तुम्हें अभी भी नहीं पता तो मैं बताता हूँ। चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ।
Oh, hell no!
So Puma and sling shot जो कि ऑफकोर्स किल शॉट और पैंथर के लाइट वर्जन है। अब ये सुनने के बाद कुछ भगोड़े कमेंट सेक्शन में लिखने लग जाएँगे कि भाई वो लो लेवल प्लेयर्स के लिए हैं। Bro it doesn't make any sense क्योंकि पहले भी न्यू बॉर्न प्लेयर्स को गेम में किल शॉट और पैंथर मिलते थे और वो उसे अपग्रेड करते थे, लेकिन अब नहीं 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 भाई, पहले पूमा स्लिंग शॉट अनलॉक करो, उनको अपग्रेड करो, अपने टीयर लेवल इंक्रीज करो, उसके बाद कहीं जाके तुम्हें किल शॉट और पैंथर नसीब होंगे। एंड ऑब्वियसली से तुम्हें गेम को ज़्यादा खेलना पड़ेगा, ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और ज़्यादा एफर्ट डालना पड़ेगा। और इसी चीज़ को ये लोग कहते हैं uniqueness yes this is uniqueness मैं क्या कहता हूँ कि इस यूनिकनेस को कागज़ पे लिख के किसी बकरे के मुँह में डाल दो। और बात सिर्फ़ इधर तक भी खत्म नहीं होती। ये mech arena वाले किसी पुराने मैक की एबिलिटी को पकड़ के उसे तोड़ोड़ मड़ोड़ के जिसे ये लोग मॉडिफाई कहते हैं, और साथ ही साथ किसी बाबा आदम के जमाने के मैक की स्किन को लेके उसे थोड़े बहुत आगे पीछे करके जिसे ये लोग न्यू मैक का नाम देते हैं, इन दोनों चीज़ों को साथ में लपेट के हमें गेम में वापस थोप दिया जाता है। और यही है इनके धंधे का राज, जिसके ऊपर से मैंने पर्दा उठा दिया।
अरे बाप रे ये तो धोती खोल रहा है।
और अगर तुम्हें प्रूफ चाहिए तो ये देखो नोमैड जो कि किलशॉट का मॉडिफाइड वर्जन है एक्लिप्स जो कि शेडो का मॉडिफाइड वर्जन है सेंटिनल जो कि एरिस का मॉडिफाइड वर्जन है स्कॉर्पियस जो कि एरेक्नोस का मॉडिफाइड वर्जन है। क्या इन सबको देख के तुम कह सकते हो कि mech arena ने कुछ नया किया है? बिल्कुल भी नहीं, लेकिन अगर कुछ भगोड़े फिर भी बोल रहे हैं तो भाड़ में जाओ।
अबे साले।
और सिर्फ़ इतना ही नहीं, बाद में mech arena के अंदर एक ऐसी चुल मची कि वो इस चीज़ को भी दो स्टेप और ऊपर ले गए। और जब यूनिकनेस के नाम पे इनकी दिमागी फिरकी चलना बंद हो गई, जो कि हमेशा से बंद ही होती है तो इन्होंने दो मैक्स की एबिलिटी को कंबाइन करके एक न्यू मैक निकालना शुरू कर दिया। वाह तालियाँ होनी चाहिए। This is uniqueness guys you know uniqueness और यहीं से गेम अनस्टेबल होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि जब भी ये भगोड़े किसी मैक की एबिलिटी को मॉडिफाई करके एक न्यू मैक निकालते हैं तो उसे बाकी दो मैक पे असर पड़ता है और उनकी वैल्यू जो होती है वो डाउन हो जाती है।
गजब बेइज्जती है।
फिर इनको कोई कुत्ते का भाव भी नहीं पूछता, जैसे ब्रिक हाउस की एग्जांपल ही ले लो। स्टोकर के आने के बाद से ब्रिक हाउस की वैल्यू बहुत ज़्यादा डाउन हुई है, वरना पहले mech arena के pro of the pro players brick house को यूज़ करते थे। चलो माना स्टोकर इतना बड़ा फ्लो नहीं रहा, क्योंकि प्लेयर्स ने भी उसे बहुत ज़्यादा पसंद किया। उसके बाद भी mech arena ने कुछ ऐसे मैक्स निकाले जो कि यूनिक थे और फिर जब इनके दिमाग की जगह भूसा भरना शुरू हो गया तो उन्होंने ये कांड कर दिया। और ये बात मेरे दिमाग में तब से थी जब से नोमेड और बेस्टियन आया है। देखो भाई, इस बात को सारे एक्सेप्ट करते हैं कि किल शॉट mech arena का एक बहुत ही पॉपुलर मैक था और अल्ट्रा नूब से लेकर अल्ट्रा प्रो तक सारे इस मैक का यूज़ करते थे और ये मेरा भी बहुत फेवरेट था। और उसके बाद आया किल शॉट का इनहेंस्ड वर्जन नोमेड और यही काम शेडो के साथ भी हुआ। देखो भाई, शेडो पहले एक बहुत ही यूनिक मैक था, ये गायब हो सकता था जो कि और कोई मैक कर नहीं पाता था। और अपनी इसी एबिलिटी की वजह से ये रॉकेट मोटर और जेलविन रैक जैसे डेंजरस वेपन से भी बच जाया करता था और साथ ही साथ बहुत फास्ट भी था। लेकिन अब ना जी ना एक्लिप्स आ गए ना, और इसके ऊपर तो भयंकर एबिलिटी भी काम ना करती। और फिर इससे क्या हुआ, शेडो के पावर्स लो पड़ गए और वो अंडर परफॉर्म करने लगा। और सिर्फ़ शेडो ही नहीं, mech arena के बाकी भी जितने भी ओल्ड मैक्स है जिनके अल्टरनेट गेम में आ चुके हैं, उन सभी के साथ भी यही हो रहा है। मानो जैसे mech arena खुद ही अपने ओल्ड मैक्स को अंडर एस्टिमेट कर रही है और उनकी जगह अपने मॉडर्न मैक्स को दे रही है। और अपने इसी धोगलेपन को छुपाने के लिए mech arena गेम में एक ऐसी चीज़ लेके आई जो कि अब तक का सबसे भयानक और बकवास अपडेट था, और उसका नाम है गियर हब।
कहना क्या चाहते हो?
यस गाइस, तुमने बिल्कुल सही सुना, गियर हब। और जिन प्लेयर्स को लगता है कि mech arena ने गियर हब को गेम में ऐड करके एक बहुत ही अच्छा काम किया है, तो भाई तुम्हें घुटने के डॉक्टर की ज़रूरत है, क्योंकि तुम्हारा दिमाग भी घुटनों में रह गया। क्योंकि गियर हब सिर्फ़ दिखने में अच्छा लगता है, बट बिहाइंड the scene इसने तुम्हारी डिफिकल्टी और स्ट्रगल को टेन टाइम्स बढ़ा दिया है। और गियर हब के आने के बाद तुमने कोई ऐसा मैक या वेपन अनलॉक करना है जो तुम्हारा फेवरेट है, तो उसको लेने के लिए तुम्हें अपने उस वेपन या मैक को भी अपग्रेड करना पड़ेगा या अनलॉक करना पड़ेगा, जिसको तुम कभी यूज़ भी नहीं करने वाले। एंड ऑब्वियसली अगर ऐसा है तो इसलिए तुम्हें गेम को ज़्यादा खेलना पड़ेगा, ज़्यादा स्ट्रगल करनी पड़ेगी और ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। और इन्होंने गियर हब में टीएस सिस्टम इसलिए दिया ताकि ये पुराने मैक्स को अंडर एस्टिमेट करके उनकी जगह न्यू मैक्स को दे दें, क्योंकि किसी भी मैक्स या वेपन को बाय या अपग्रेड करने से तुम्हारे स्टार इंक्रीज होंगे, और जब तुम्हारे स्टार इंक्रीज होंगे तभी तुम्हारा नया टीयर अनलॉक होगा। मतलब एक तीर से तीन निशाने, बल्कि इसका नाम गियर हब नहीं टॉर्चर हब होना चाहिए था।
हमको सिखा रिया है।
और इसी वजह से डे बाय डे mech arena में चीजें खराब होती चली जा रही हैं। I know guys के एक गेम में बहुत सारी एबिलिटी इंक्लूड करना बहुत मुश्किल है, लेकिन भाई वॉर रोबोट्स और सुपर मेगा चैंपियन जैसे गेम में भी दुनिया भर की एबिलिटीज हैं, और उनकी मैक्स की एबिलिटी भी किसी भी दूसरे या तीसरे मैक्स से मैच नहीं करती। मतलब वो जब भी कोई नया मैक अपनी गेम में इंट्रोड्यूस करते हैं तो उसकी एबिलिटी बिल्कुल अलग होती है। तो mech arena अगर मैं बिल्कुल होनेस्ट होकर बताऊँ तो एक दो बार ही अच्छा लगता है, लेकिन अगर तुम बार बार वही दो मैक्स की एबिलिटी को मर्ज करके कोई एक नया मैक निकालते हो या फिर किसी पुराने मैक की एबिलिटी को अपग्रेड करके उसे थोड़ा डैमेज देके नए मैक के नाम से निकाल देते हो, तो उससे क्या होता है, बाकी मैक्स पे असर पड़ता है और उनकी वैल्यू कम होने लगती है। और सिर्फ इतना ही नहीं, अगर तुम डेली mech arena प्ले करते हो तो तुम्हें पता होगा कि जब भी तुम बैटल लगाते हो, फाइव वी फाइव खेलते हो और खासकर जब टूर्नामेंट प्ले करते हो, तो एनिमी टीम के पास जो मैक्स वेपन्स और पायलट्स होते हैं वो हमेशा तुम्हारे हैंगार के अकॉर्डिंग ज्यादा अपग्रेडेड और डेंजरस होते हैं। और अगर उनकी आधे से ज्यादा बुलेट्स तुम्हें कनेक्ट हो गई तो भाई तुम्हारा इल्यूमिनेट होना कंफर्म्ड है। मतलब भाई बैटल भी बिल्कुल अनफेयर लेवल पे हो रहा है। इसी तरह की और भी बहुत सी चीजें mech arena अपनी गेम में जानबूझ के कर रही है जिससे गेम का बैलेंस बिगड़ रहा है। और इस बात की इन लोगों को दूर दूर तक खबर नहीं, क्योंकि इनको सिर्फ मैक्स वेपन्स और पायलट निकालने से मतलब है और गेम के अंदर बेमतलब के फालतू फीचर्स ऐड करने से मतलब है। और अगर कोई चीज गेम को प्रोग्रेस करने में प्लेयर्स की हेल्प कर रही है तो ये जानबूझकर उसको भी डिफिकल्ट बना देते हैं ताकि हमें और ज्यादा मेहनत करनी पड़े। तो mech arena वालों, अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो तो प्लीज इन सब चीजों को बंद करो। ये सब करके तुम लोग अच्छे भले गेम को बिगाड़ रहे हो। भाई गेम खेलने का मतलब होता है एंजॉय करना, नॉट स्ट्रगल करना।
बात तो सही है।
और तुम लोग भी कमेंट करके अपनी राय ज़रूर से शेयर करना। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। सो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। So till then see up.